Hello friends, firstly a pleasant good morning to all of you. I am Ravina Shekhawat and welcome to my YouTube channel Sparking Future Sshekhawat bankers. Friends, as always मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक इम्पोर्टेंट current affairs सेशन। अगर आपको ये current affairs सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, निम्नलिखित में से एक भारत में ब्रिटिश उपनिवेशी शासक का परिणाम नहीं था। इसके ऑप्शंस हैं भारतीय कृषि का विनाश, भारतीय उद्योगों का विनाश, भारतीय व्यापार का विनाश, भारतीय सामंतवाद का विनाश। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा आंसर के लिए कमेंट बॉक्स में पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि आपका आंसर मेरा मोटिवेशन है। हमारा आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में इंडियन स्पेस एसोसिएशन को डिजिटल रूप से लॉन्च कौन कर रहा है? इसके ऑप्शंस हैं नरेंद्र मोदी, हर्षवर्धन सिंह, के शिवन, रामनाथ कोविंद। इसका राइट आंसर है Narendra Modi. Prime minister Narendra Modi Indian space association को डिजिटल रूप से लॉन्च कर रहे हैं और यह 11 अक्टूबर को होगा, मतलब कल। यह I S P A मतलब इंडियन स्पेस एसोसिएशन अंतरिक्ष और उपग्रह कंपनियों का प्रमुख उद्योग संघ है। ISRO Indian space research organisation, इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई। इसके अध्यक्ष हैं के सिवान। इसके अलावा रामनाथ कोविंद है हमारे राष्ट्रपति। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत और प्रकृति, भारत प्रकृति और लोगों के लिए किसके साथ उच्च महत्वाकांक्षी गठबंधन में शामिल हुआ? इसके ऑप्शंस हैं रूस, फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन। इसका राइट आंसर है फ्रांस। भारत प्रकृति और लोगों के लिए फ्रांस के साथ उच्च महत्वाकांक्षी गठबंधन में शामिल हुआ है। उच्च महत्वाकांक्षी गठबंधन एच एस सी प्राकृतिक और लोगों के लिए 70 से अधिक देशों का एक समूह है। मतलब जो यह जिसको बोलते हैं प्रकृति और लोगों के लिए उच्च महत्वाकांक्षी गठन, यह एक संगठन है। इसमें 70 से अधिक जो देश हैं वो शामिल हैं, जो आ, लोगों को प्रकृति के प्रति, आ, उनको प्रकृति को अपनाने और, और जो हमारी प्रकृति के प्रति जिम्मेदारियां हैं उनको बताने के लिए प्रोत्साहित करता है। जो फ्रांस है इसकी राजधानी है पेरिस और राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रों। आगे आगे आने वाले टाइम में फ्रांस के लिए भारत की जो इम्पोर्टेंस है वो बढ़ती जाएगी। मे बी फ्रांस के जो लीडरशिप है वो भारत में भी आए, क्योंकि अभी के लिए भारत जो न्यूक्लियर सबमरीन बनाना चाहता है वहाँ पर फ्रांस का बहुत सारा इंटरेस्ट है।
हमारा आज का अगला क्वेश्चन, यूनेस्को ने किसके लिए 2021 state of the education report launch की? इसके ऑप्शन है दक्षिणी अफ्रीका, ब्रिटेन, भारत, अमेरिका। इसका राइट आंसर है भारत। यूनेस्को ने भारत के लिए 2021 स्टेटमेंट ऑफ द एजुकेशन का लॉन्च किया है। विश्व शिक्षक दिवस, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को। और अगर बात की जाए भारत के लेवल की, तो अगर हम राष्ट्रीय स्तर पर, तो हम राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाते हैं? 5 सितंबर को। इस दिवस पर यूनाइटेड नेशन राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, जिसको हम यूनेस्को बोलते हैं, इन्होंने भारत के लिए 2021 state of the education report launch की है। और यूनेस्को इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में, और चेयरपर्सन है या फिर इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं ऑड्रे अजोले। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार ने मिशन कवच कुंडल लॉन्च किया? इसके ऑप्शंस हैं हरियाणा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार ने मिशन कवच कुंडल लॉन्च किया है। ये क्यों किया गया है? यह जो कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है उसको महाराष्ट्र की सरकार जो कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन लग रही है, इसको इस अभियान में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का टीकाकरण हो, इसीलिए। और प्रतिदिन 15 लाख लोगों को टीका लगाने के लक्ष्य को लेकर यह मिशन बनाया गया है। महाराष्ट्र, इसके जो सीएम है वो है उद्धव ठाकरे, राजधानी मुंबई, राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, विश्व चैंपियनशिप 2021 में रजत पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला कौन बनी है? इसके ऑप्शंस है अंशु मलिक, साक्षी मलिक, गीता फोगाट, पूजा ढांडा। इसका राइट आंसर है अंशु मलिक। विश्व चैंपियनशिप 2021 में रजत पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला अंशु मलिक बनी है। इनकी उम्र मात्र 19 साल है और ये सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल बाउट में यूएसए की 2016 की Olympic champion Helen Lucy Maroulis से हारने के बाद रजत पदक जीतने के लिए इन्होंने समझौता किया, मतलब ये जीत गई हैं, रजत पदक इन्होंने जीता है। और ये भारत ऐसा करने वाली भारत की पहली महिला बनी है। और ये हमारे भारत के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि धीरे धीरे ही विकास होता है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2021 कब मनाया गया? इसके ऑप्शंस हैं 7 अक्टूबर, 8 अक्टूबर, 9 अक्टूबर, 10 अक्टूबर। इसका राइट आंसर है 9 अक्टूबर। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2021 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसके अलावा विश्व डाक दिवस भी 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। सो और लास्ट में हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर है, निम्नलिखित में से कौन सी एक rail Germany, France, Austria, Hungary और रोमानिया से होकर गुजरती है? इसके ऑप्शंस हैं Trans Siberian, Cape Kahira, Oriental Express, Union and Central Pacific. इसका राइट आंसर है ओरिएंटल एक्सप्रेस। जो ओरिएंटल एक्सप्रेस है ये जर्मनी से फ्रांस, ऑस्ट्रिया, हंगरी और रोमानिया से होकर गुजरती है। ओरिएंटल एक्सप्रेस पेरिस किससे लेकर इस इस्तांबुल तक जाती है। इसमें जो ये देश हैं चारों, इसमें फ्रांस, फ्रांस की राजधानी है पेरिस और इस्तांबुल है तुर्की की राजधानी। और यहाँ पर तुर्की का नाम मेंशन नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी तुर्की तक जाती है। और ये जो सभी देश हैं, ट्रांस साइबेरियन विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। यह रूस में मॉस्को से व्लादिवोस्तोक तो व्लादिवोस्तोक तक जाता है। ये व्लादिवोस्तोक क्या है? ये रूस का एक शहर है जहाँ पर हर वर्ष W F world economic forum की आ, जो आ, ये जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक एक आयोजन है जो हर बार होता है। यहाँ पर जो बड़े बड़े लीडर होते हैं वो हर बार जाते हैं। इनका एक आयोजन होता है। केप काहिरा रेल मार्ग अफ्रीका में है। यह मिस्र की राजधानी काहिरा से दक्षिणी अफ्रीका की राजधानी केप टाउन तक है। यूनियन एंड सेंट्रल पैसिफिक जो रेल मार्ग संयुक्त राज्य अमेरिका के शिकागो से लुधियाना प्रांत तक है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा एक करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.